भारत से Pakistan के रिश्ते भले ही कैसे ही क्यों ना हो, लेकिन भारत ने इंसानियत को हमेशा से ही सबसे आगे रखा है और इस बात को जाहिर कर रहा है ये मासूम बच्चा और उसका ये छोटा सा परिवार, जिसका दिल तो पाकिस्तानी है लेकिन दिल से वो भारत के मुरीद हो गए हैं।
बिल्कुल याद रखेंगे, दोनों को याद रखेंगे। और ऐसा नहीं है क्योंकि जब तक रूहान, मतलब खुदा इसको लंबी ज़िंदगी दे, अच्छी ज़िंदगी दे, तो ज़ाहिर है रूहान हमें हमेशा सुषमा जी की याद दिलाता रहेगा।
Pakistan से चार महीने के बच्चे को लेकर इलाज के लिए ये माँ बाप भारत आए थे और इस बच्चे के सफल इलाज के बाद वो बेहद खुशी खुशी अपने मुल्क भी लौट रहे हैं। दरअसल इस पाकिस्तानी बच्चे Rohan siddiqui के दिल में छेद था, जिसका इलाज Pakistan में संभव नहीं हो पा रहा था, जिसके बाद बच्चे की हालत को देखते हुए परिवार ने इलाज के लिए भारत आने का मन बना लिया, लेकिन भारत Pak के तनाव को देखते हुए उन्हें Visa नहीं मिला, जिसके बाद पिता ने विदेश मंत्री Sushma Swaraj से ट्विटर के जरिए मदद मांगी तो रोहान की इतनी बड़ी बीमारी को देखते हुए उसके परिजनों को Medical Visa दिलवाया गया, जिसके बाद Noida के जे पी Hospital में बच्चे का इलाज शुरू हो गया और देखते ही देखते इस बच्चे को गंभीर बीमारी से राहत मिल पाई।
कॉम्प्लिकेटेड ऑपरेशन था, लंबा ऑपरेशन था, I think about पाँच छः घंटे चला था ये ऑपरेशन। तो इसके अंदर जो मल्टीपल होल्स थे हार्ट के अंदर, उनमें से जितने के जितने हम लोग बंद कर सकते थे हमने किया था, क्योंकि इनकी कंडीशन थी जिसको स्विस चीज़ सेप्टम कहते हैं। तो चीज़ होती है जो स्विट्ज़रलैंड वाली चीज़ होती है, उसके अंदर बहुत सारे होल्स होते हैं ना जैसे, तो उस टाइप के इनका होल था, वो सारे बंद करना मुमकिन नहीं होता है। तो जो बड़े बड़े होल्स थे वो हमने बंद किए थे और जो छोटे मोटे जो हम पकड़ सकते थे उनको भी बंद किया था।
दुनिया में कितने लोग हैं जिन्हें ना जाने कितनी बीमारियां हैं और जिनमें से कई तो बिना इलाज के ही दुनिया को अलविदा कह देते हैं। ऐसे में भारत आकर रोहान को नई जिंदगी मिलना वाकई सबके चेहरे पर रोशनी लेकर आया है और खासकर उस माँ बाप के चेहरे पर जो बड़ी ही उम्मीद से भारत आए। N M F news की रिपोर्ट।